हे गाइस, स्वागत है आपका the alpha banker channel में और मेरा नाम है Chirag Chopra. So guys, finally इतने लंबे इंतजार के बाद अब हमारे सामने S B I J A का एडमिट कार्ड आ गया है। बट गाइस, एडमिट कार्ड आते से ही या तो कुछ बच्चे बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गए हैं या कुछ बच्चे बहुत ज्यादा नर्वस फील करने लग गए हैं, बहुत ज्यादा डरने लग गए हैं। अब भाई जो बच्चे एक्साइटेड फील कर रहे हैं, I am pretty sure कि उन लोगों की प्रिपरेशन का लेवल बहुत ज्यादा अच्छा होगा। बट बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अब अपनी प्रिपरेशन को ही डाउट करने लग जाएंगे या प्रिपरेशन को लेके बहुत ज्यादा नर्वस फील करने लग जाएंगे। सो गाइस, इसी वजह से हम आज का सेशन आपके सामने लेके आए हैं। गाइस, आज के सेशन में मैं आपके सामने वो मेजर मिस्टेक्स डिस्कस करने वाला हूं जो आपको स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी पड़ेंगी अगर आप अपने इस बार के एस बी आई के सिलेक्शन को लेके सीरियस है तो। भाई अगर आप ये मिस्टेक्स को रिपीटेडली बार बार करते रहेंगे तो आप खुद के ही पैरों पे कुल्हाड़ी मारेंगे और खुद के ही सिलेक्शन के चांसेस को और कम करते रहेंगे। तो इन सारी मिस्टेक्स को आपको स्ट्रिक्टली अवॉइड करना है। अब गाइस, जिन मिस्टेक्स के बारे में हम आज बात करने वाले हैं वो अकेले S B I J तक सीमित नहीं है। भाई आप जितने भी बैंकिंग या इंश्योरेंस एग्जामिनेशन दे रहे हैं या देने के बारे में सोच रहे हैं, ये सारी मिस्टेक्स उन सब में कॉमन है। तो मतलब आपको हर एग्जामिनेशन में इन सारी मिस्टेक्स को लगातार अवॉइड करते रहना रहेगा। तो भाई चलो एक एक करके इन सारी मिस्टेक्स को देख लेते हैं। अब भाई सबसे पहली और सबसे बड़ी मिस्टेक की अगर मैं बात करूं तो वो है भाई I am not confident. अब भाई सैकड़ों हजारों बच्चों के दिमाग में ये बात बार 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 चलती रहेगी that they are not confident enough, कि भाई हमारी पढ़ाई का लेवल, हमारी पढ़ाई का स्तर अभी एग्जामिनेशन लेवल जितना नहीं हुआ है या मेरी प्रिपरेशन अभी उतनी नहीं हुई है कि मैं इस बार का एग्जामिनेशन निकाल पाऊं। गाइस अगर आपकी ये सोच है तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। गाइस ये एक बहुत ही साइकोलॉजिकल फिनोमिना है कि चीज जितनी क्लोज आती रहती है हम उससे उतना ज्यादा डरने लग जाते हैं। और लाइफ के हर स्फीयर में यही होता है कि चीजें जितनी पास आती रहती है हमें डर का लेवल हमारा और बढ़ता रहता है और हम और ज्यादा नर्वस फील करने लग जाते हैं। सो गाइस डरने की बिल्कुल बात नहीं है, आपकी प्रिपरेशन बहुत ऑब्जेक्टिव फिनोमिना है और ये पूरा पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगले दस दिन आप किस तरीके से अपनी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। गाइस अगले दस दिन या तो आप ये सोच सकते हैं कि आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं, या आप जा सकते हैं बैक टू अपना स्टडी टेबल और अपनी प्रिपरेशन को इतना अच्छा कर सकते हैं और इतने घंटे दे सकते हैं अपनी पढ़ाई में कि भाई ये थॉट आपके दिमाग में आए ही ना। और अगर ये थॉट आपके दिमाग में आए तो आप इसको सिरे से खारिज करें, सिरे से रिजेक्ट करें, because इस प्रिपरेशन के बाद आपको ये रियलाइज होना चाहिए that you have done your part best. आप अपनी प्रिपरेशन में हमेशा ऑनेस्ट रहे थे, आप अपनी प्रिपरेशन में हमेशा लगे रहे थे, तो अगर अब भी एग्जामिनेशन नहीं निकलता है तो आपकी गलती नहीं होगी, आप हमेशा ट्रू रहेंगे अपने एफर्ट्स में। कॉन्फिडेंट फील करते रहें, ये कभी मत सोचें कि भाई आप कॉन्फिडेंट नहीं है या आपकी प्रिपरेशन का लेवल उतना नहीं है। भाई दस दिन बचे हैं बस, give it your best shot, अपना बेस्ट शॉट दो and I am pretty sure कि आप लोग इस बार का एग्जामिनेशन जरूर निकाल पाओगे। ठीक है, आगे चलें तो भाई एक एक करके सारी मिस्टेक्स देख लेते हैं। भाई मिस्टेक नंबर वन हमारी क्या है?
भाई मिस्टेक नंबर वन जो मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है कि एग्जाम नजदीक आते आते वो एकदम से इतने बौखला से जाते हैं कि उनको लगता है सारे टॉपिक्स एक बार में प्रिपेयर कर लें कि भाई आखिरी दस दिन बचे हैं, ऐसा ना हो कि ये वाला टॉपिक आ जाए या ऐसा ना हो वो वाला टॉपिक आ जाए, तो सारे टॉपिक्स को एक साथ उठा के एक साथ भागने की कोशिश करते हैं। गाइस देखो, ये आपको भी पता है और मुझे ही पता है कि आखिरी दस दिन में आप कुछ नया नहीं कर सकते। आपने जो ऑलरेडी कर रखा है, जो आपके सामने एक बॉक्स है जिसमें आपकी प्रिपरेशन हो रही है, आप बस उसको और सॉलिड कर सकते हो, उसको और मजबूत कर सकते हो। नई चीजों को ट्राई अब मत करो, आपके पास टाइम नहीं है। जिन चीजों को पढ़ते आए हो उनको बार बार रिवाइज करो। कोई मॉक टेस्ट दिया है, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं तो उनको बार बार रिवाइज करो। बट यहां जो आपका मेन फोकस आपको रखना है वो आपको रखना है अपने रिवीजन पे और अपनी प्रिपरेशन पे। किसी नए टॉपिक को यहां हम प्रिपेयर नहीं करने वाले, किसी नए टॉपिक को हम यहां पिक नहीं करने वाले। गाइस जैसे आपने चैंपियन सीरीज में भी देखा होगा कि हम कुछ टॉपिक्स को बार बार रिवाइज करते जा रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? जिससे हमारी उनकी प्रिपरेशन बहुत स्ट्रांग हो जाए। भाई अगर क्वांट में बात करें तो भाई हम डेटा इंटरप्रिटेशन को बार बार सॉल्व करते जा रहे हैं, या इंग्लिश की बात करें तो भाई हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को बार बार सॉल्व करते जा रहे हैं। अगर रीजनिंग सेक्शन की बात करें तो भाई आप उसमें हम मिसलेनियस सेक्शन को बहुत ज्यादा सॉल्व कर रहे हैं और इसके साथ साथ हम इक्वली इंपॉर्टेंट टाइम दे रहे हैं वहां पे पजल्स को भी। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? Because ये वो सारे टॉपिक्स हैं जिनमें आपका रिवीजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इन टॉपिक्स में रिवीजन नहीं करोगे ना तो आपकी प्रिपरेशन का लेवल खुद ब खुद डाउन हो जाएगा। तो भाई आपको क्या करना है, पुराने टॉपिक्स को लो और उनको और मजबूत करते रहो। तो ये हो गई आपकी मिस्टेक नंबर वन। अब मिस्टेक नंबर टू देखें तो वो क्या है भाई? मिस्टेक नंबर टू जो मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है करते हुए, वो देखा कि आखिरी के टाइम में भाई एग्जाम आने वाला है प्रीलिम्स और वो तैयारी कर रहे हैं मेंस एग्जामिनेशन की। भाई देखो प्रीलिम्स और मेंस में ना एक बहुत बड़ा फर्क होता है। भाई प्रीलिम्स में आपको चाहिए होती है स्पीड, वहीं मेंस में आपको चाहिए होती है एक्यूरेसी। भाई प्रीलिम्स में आपको चाहिए होता है स्पीड कैलकुलेशन और मेंस में आपको चाहिए होता है चाहे आप कम क्वेश्चन सॉल्व करें बट सही क्वेश्चन को सॉल्व करें। मतलब प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन में स्ट्रैटेजी ही एकदम चेंज हो जाती है और स्ट्रैटेजी चेंज हो रही तो मतलब अगर आप गलत एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन गलत टाइम पे करेंगे तो आपका स्कोर या आपका सिलेक्शन भी गलत हो जाएगा और फिर आप अपने सिलेक्शन ना होने के जिम्मेदार खुद होंगे। तो आपको यहाँ क्या करना है भाई, आखिरी दस दिन बचे हैं, मेंस को बिल्कुल भूल जाओ, सिरे से खारिज कर दो, अकेले बस एक एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करो और वो एग्जामिनेशन होना चाहिए आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन। भाई कोशिश करो अपने स्कोर को मैक्सिमाइज करने की। और उसके साथ ही साथ एक और चीज जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखनी है, भाई आपको जहां अपना स्कोर मैक्सिमाइज करना है वहीं आपको अपनी नेगेटिव मार्किंग को भी मिनिमम करना है। मतलब ऐसा नहीं होगा कि आप भाई ज्यादा अटेम्प्ट करने के चक्कर में ज्यादा नेगेटिव मार्किंग लेके आ जाओ, इस चीज को भी अवॉइड करना है because negative marking अगर एग्जामिनेशन में बढ़ गई तो स्कोर तो खुद ब खुद डाउन हो ही जाएगा।
फाइन, मिस्टेक नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। भाई मिस्टेक नंबर थ्री जो भाई मुझे पता है और आपको पता है, आप खुद भी हो सकता है करते हो, don't ignore English section. भाई मैंने हजारों बच्चों को देखा है जिनको बस ये लगता है कि इंग्लिश सेक्शन तो हो जाएगा, भाई सारा का सारा टाइम या तो रीजनिंग सेक्शन को दे दो या फिर क्वांट को दे दो, सारा का सारा टाइम बस पजल सॉल्व करते रहो या डेटा इंटरप्रिटेशन या अरिथमेटिक के टॉपिक्स में लगा दो, भाई इंग्लिश तो हम कभी भी कर लेंगे। और भाई ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। भाई इंग्लिश आता है एग्जामिनेशन में तीस नंबर का आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स, मतलब थर्टी परसेंट एग्जामिनेशन अकेले आपका इंग्लिश से पूछा जाता है। तो भाई आप ये सोचो कि आप इतने बड़े सेक्शन को इग्नोर करके कैसे अपने सिलेक्शन के लिए पक्के हो सकते हो। अब भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो बच्चे यहाँ इग्नोर करते हैं वो है भाई रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। भाई रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्ट्रेट फॉरवर्ड आपका दस मार्क्स का आएगा। अब आप मुझे बताओ एक सौ नंबर के पेपर में दस मार्क्स को स्किप करके या दस मार्क्स को इग्नोर करके आप अपना सिलेक्शन ले सकते हो? बिल्कुल भी नहीं। भाई प्रॉपर टाइम दो अपने इंग्लिश सेक्शन को और प्रॉपर टाइम दो उसमें भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को। गाइस प्रॉपर टाइम दोगे तभी प्रॉपर सिलेक्शन ले पाओगे इस बार का, ठीक है। तो भाई ये हो गई आपकी मिस्टेक नंबर थ्री। अब मिस्टेक नंबर फोर देखते हैं। भाई मिस्टेक नंबर फोर नहीं है ये, ये एक पॉइंटर नंबर फोर है जो मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मेरी तरफ से बोलना। भाई वो ये है, attempt as many mocks as you can. भाई पूरे दिन में अगर आप दो मॉक्स भी देंगे तो एक घंटे का एक मॉक होता है, एक मॉक सुबह देना है, एक मॉक शाम को देना है, फिर टोटल आपको दो से तीन घंटे देने हैं इन मॉक्स को रिवाइज करने में। मतलब आपको टोटल टोटल एक घंटे का मॉक और दो घंटे रिवीजन, मतलब एक मॉक में आपको टोटल लगने वाले हैं तीन घंटे, दो मॉक्स देंगे तो तीन प्लस तीन आपको लगने वाले हैं टोटल छह घंटे। मतलब टोटल छह घंटे आपको हर दिन यहां से लेके अगले सात से आठ दिन देने ही देने हैं। और उसके बाद बाकी के बचे हुए टाइम में आपको रिवीजन करना है अपने पुराने टॉपिक्स का जो भी आप अभी तक पढ़ते हुए आ रहे हैं। मतलब मॉक्स के नंबर को मैक्सिमाइज करना है और इधर आपको अपने रिवीजन को मैक्सिमाइज करना है। इन दोनों चीजों को हैंड इन हैंड साथ बाय साथ लेके आगे चलना है, जिससे सिलेक्शन पक्का हो पाएगा। नेक्स्ट मिस्टेक देखें अपनी, तो भाई वो है हमारी do not over attempt, जो मैं ऑलरेडी आपसे बात कर चुका हूं कि भाई आपको अपने स्कोर को तो मैक्सिमाइज करना ही है, बट ऐसे मैक्सिमाइज नहीं करना है कि भाई आप अपने एक प्री माइंडसेट के साथ आए हो कि भाई मुझे तो एटलीस्ट अस्सी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ही करने हैं। अब भाई अगर पेपर थोड़ा भी मुश्किल आ गया और आप अस्सी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चले गए तो आप ये मान के चलो कि आपके साठ क्वेश्चन सही होंगे और बीस क्वेश्चन आपके गलत हो जाएंगे। अब आप मुझे बताओ कि अगर साठ क्वेश्चन सही हुए और बीस क्वेश्चन गलत हो गए तो आपके फाइनल जो आपका स्कोर रहेगा वो कितना रहेगा? सिक्सटी माइनस फाइव, आपका फाइनल स्कोर आएगा अराउंड पचपन, वो भी नॉर्मलाइज होके थोड़ा कम हो जाएगा। तो समझे यहाँ पे आपको क्या हो गया, आपने ओवर अटेम्प्ट करने की गलती करी because आप अपने एक प्री माइंडसेट के साथ गए हुए थे, जो आपको प्री माइंडसेट यहाँ पे छोड़ना रहेगा because आपको अपनी प्रिपरेशन वहां उस सीट पे बैठ के बनानी है, वो स्ट्रैटेजी जो आपको अपने सिलेक्शन को पक्का करने में हेल्प करेगी। ये मत करना कि भाई अस्सी नंबर लेके ही आने हैं, अस्सी क्वेश्चन करके ही आने हैं, तो भाई तब तो फिर अगर पेपर सिंपल आया तो नब्बे क्वेश्चन करके आने पड़ेंगे ना, तब अस्सी से काम नहीं चलेगा, और मुश्किल हुआ तब अस्सी होंगे ही नहीं, तो अस्सी करोगे तो नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी।
तो इन दोनों ही चीजों में आपको अपने प्री माइंड से को थोड़ा शांत रखना पड़ेगा, उसको थोड़ा दबाना पड़ेगा। फाइन, अपने नेक्स्ट पॉइंटर को देखते हैं और वो है attempt mocks in exam friendly environment. अब भाई ये कैसी गलती है? भाई देखो ये ऐसी गलती है कि मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है, या तो वो सबके साथ बैठ के एक हॉल में एग्जामिनेशन दे रहे होते हैं, बहुत ही अलग तरीके से दोस्ती यारी के बीच में एग्जामिनेशन दे रहे होते हैं, या वो ऐसा करते हैं एक सेक्शन देते हैं फिर उठ जाते हैं, फिर दूसरा सेक्शन देते हैं फिर उठ जाते हैं, मतलब पॉज करते हैं फिर रिज्यूम करते हैं, पॉज करते हैं और फिर रिज्यूम करते हैं। इस तरीके से प्रिपरेशन बिल्कुल नहीं करनी है। एग्जाम फ्रेंडली एनवायरनमेंट बनाना है। भाई एक घंटे का बस मॉक है, एक घंटा आपको एक बंद कमरे में बैठना है और उस एक घंटे में आपको कुछ नहीं करना। उस एक घंटे में आपको स्ट्रिक्टली वो एक मॉक देना है और उन तीनों सेक्शंस को एक साथ एक झट में अटेम्प्ट करना है। Because ऐसा करने से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि भाई मैं एक घंटा बैठ के अगर मॉक दे सकता हूं तो मैं एग्जामिनेशन के लिए भी बिल्कुल तैयार हूं। गाइस जो मैंने अभी बात करी कि ये एक पूरा साइकोलॉजिकल फिनोमिना है, तो हर चीज को आपको साइकोलॉजिकली सोच के चलना पड़ेगा और उस एक घंटे के मॉक को आपको एक ही बार में अटेम्प्ट करना है, एग्जाम फ्रेंडली एनवायरनमेंट में बैठ के एग्जाम देना है। गाइस फाइनल मिस्टेक, और जो मैं आपको हमेशा बोलता हूं, do not overburden yourself. खुद के ऊपर इतना प्रेशर मत बनाओ, खुद के लिए इतने क्रिटिकल मत हो जाओ कि भाई दिन रात सोते जागते बस एग्जामिनेशन प्रिपरेशन के बारे में ही सोचते रहो कि भाई फाइनली अगर सोने भी चले गए तो भी सपने में बस एग्जामिनेशन ही आ रहा हो। ऐसा मत करो खुद के साथ, खुद को बाकी चीजों के लिए भी टाइम दो। हाँ, आखिरी के दस दिन बचे हैं तो आपको अपनी प्रिपरेशन में थोड़ा टाइम ज्यादा देना पड़ेगा, बट उसी के साथ ही भाई अपनी स्लीप साइकिल के साथ, अपनी नींद के साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज मत करो। कॉम्प्रोमाइज उन चीजों के साथ करो जो अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे कि आपको कॉम्प्रोमाइज यहाँ पे करना है अपने सोशल मीडिया के साथ, आपको यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज करना है थोड़े दिनों के लिए अपने फ्रेंड सर्कल के साथ, और थोड़े दिनों के लिए यहाँ पे आपको अपने घूमने के साथ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ सकता है। बट जिस चीज के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है वो है आपकी स्लीप साइकिल। भाई अपनी नींद को प्रॉपर लो, एटलीस्ट सात से आठ घंटे सोने की पूरी कोशिश करो, और बाकी के बचे टाइम में कोशिश यही करो कि मैक्सिमम टाइम आखिरी हफ्ता दस दिन बचा है अपनी प्रिपरेशन में दो। भाई प्रीलिम्स निकल जाएगा तो मेंस के लिए फिर वापस आएंगे, फिर वही प्रिपरेशन अच्छे से करेंगे, बट भाई मेंस देने के लिए पहले प्रीलिम्स निकलना जरूरी है, और ये बात अपने दिमाग में बिल्कुल बिठा के रखना। ठीक है भाई, तो यहाँ हमारी सारी मिस्टेक डिस्कस हो गई। गाइस हमारी चैंपियन सीरीज में हम ऑलरेडी सारे के सारे टॉपिक्स को S B I J A regarding सब डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर अभी तक आपने चैंपियन सीरीज की प्लेलिस्ट को विजिट नहीं करा है तो भाई अपने चैनल पे ही प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाना, वहां पे ही चैंपियन सीरीज की आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सारी की सारी वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड है। गाइस अराउंड छब्बीस क्लासें हम ऑलरेडी कर चुके हैं चैंपियन सीरीज में। उन छब्बीस की छब्बीस क्लासेस में बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने लगातार डिस्कस कर रहे हैं और आगे के टाइम में भी डिस्कस करते रहेंगे, तो उस प्लेलिस्ट को बार बार देखते रहना। फाइन गाइस, इन मिस्टेक्स को बिल्कुल अवॉइड करना, चैंपियन सीरीज को लगातार देखते रहना, अपना सिलेक्शन पक्का करके ही वापस आना। So guys, see you in the next session. Signing off, my name is Chirag Chopra.